जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, कीटो बी क्रीम एक मिश्रित दवा है, इसका इस्तेमाल विभिन प्रकार के त्वचा में फंगल इंफेक्शन का इलाज करने के लिए किया जाता है, यह संक्रमन पैदा करने वाले माइक्रो और्गनिजम के प्रभाविक शेत्रों पर लगाया जाना चाहिए, दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोएं, अगर यह आपकी आँख, नाक, मूह या योनी में चला जाता है, तो पानी से धो लें, लक्षनों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें, दवा के बहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए, इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए, अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है, या अधिक खराब हो जाती है, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाह आम तोर पर यह एक सुरक्षित दवा होती है, हाला कि इससे दवा लगाने के स्थान पर जलन, इरिटेशन, खुजली और लालपन जैसी समस्याएं आ सकती हैं, ये साइड इफेक्ट आम तोर पर हलके और आत्मसीमित होते हैं, गंभीर साइड इफेक्ट बहुत ही कम मामलों में होते हैं, अगर आपको कोई अलजी प्रतिक्रिया, चिकते, खुजली, सूजन, सास की कमी, आधिक का अनुभव होता है, आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए, इस दवा को लेने से पहले, अगर आप इसी बीमारी या किसी अन्य बीमारी के लिए अन्य दवाएं ले रहे हैं, या आपने हाल ही मिली हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में जरूर बताएं, गर भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का सेवन उचित परामर्श और सावधानी के साथ करना चाहिए, अगर आपको दवा से ग्यात अलजी है, तो आपक इससे infection और भी खराब हो सकती है, या फैल सकती है, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और all notification को क्लिक करें, धन्यवाद